So hello everyone, I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। तो देखो uh, AAKLAN series के अंदर जो मैं आपको क्वेश्चंस दे रहा हूँ तो उसके लिए वीडियो I am making, जिससे थोड़ा सा जो लोग अपने आंसर पोस्ट कर रहे हैं, प्लस जो टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर रहे हैं और जो आपके पोस्ट कर रहे हैं uh, AAKLAN series के अंदर Saurabh Pandey CSE app के अंदर जो आंसर पोस्ट कर रहे हैं, तो उन्हें आइडिया हो कि आखिर जो भी, क्योंकि I have gone through like काफ़ी सारे लोग हैं जिन्होंने series को ज्वाइन किया है और जिनका आंसर इवेलुएट होता है। आपको भी अगर अपने आंसर को इवेलुएट करवाना है तो आप Saurabh Pandey CSE app download करके और उसमें AAKLAN series ज्वाइन कर सकते हैं और उस पर फिर क्वेश्चन आता है, जैसे आज का क्वेश्चन ऑलरेडी पोस्टेड है, आप अपने आंसर को वहाँ सबमिट कर सकते हैं। अब देखो क्या है, एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि सपोज करो मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस गो थ्रू हुआ, किसी को आप देखोगे ना कई लोगों के पाँच नंबर आ रहे हैं, कई के छः नंबर आ रहे हैं इस टाइप से, और कई के दो नंबर, कई लोग तो जीरो नंबर, अच्छा आंसर भी लिखा है बट उनको जीरो नंबर इसलिए देना पड़ा because आप ये मानो कि आ, एक तो जो मतलब आंसर उन्होंने पोस्ट किया है वो टेढ़ा मेढ़ा पोस्ट कर दिया है, रीड ही नहीं कर सकते हो आप, तो उस पर नंबर देना तो पॉसिबल नहीं है। दूसरा, कई लोग किसी भी किसी भी तरीके से पोस्ट कर रहे हैं, आपको प्रॉपर स्टैंडर्ड वे में मैंने कहा है कि जो है आपको अपने आंसर को पोस्ट करना है। तो AAKLAN series अगर आप ज्वाइन करते हो तो उसमें आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी, जो आंसर्स आपको सेंड करना है वो UPSC के पेज में लेकर आना है, ठीक है, और UPSC के पेज में सबमिट करना है। प्लस जो ये series है ये ऑलरेडी लॉन्च हो चुकी हो चुकी है और डेली आंसर रिव्यू आपका होगा Saurabh Pandey CSE app के अंदर। अब देखो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि कई लोग जो हैं उसमें अगर कई लोग अगर आप देखोगे ना तो उनका जो आंसर है उस आंसर में जो मार्क्स मार्क्स अगर आप गो थ्रू हो तो आंसर में जो मार्क्स हैं, किसी को डेढ़ नंबर मिल रहे हैं, किसी को दो नंबर मिल रहे हैं, किसी को पाँच नंबर मिल रहे हैं, किसी को छः नंबर मिल रहे हैं। अब इसमें देखो क्या चीज़ें आपको अपने आंसर में देखना है। अब जैसे मान लो ये क्वेश्चन मैंने दिया, global uncertainties will decide monetary policy, explain this statement in the context of Indian economic architecture. अब इसमें देखो ज़्यादातर लोगों ने क्या कर दिया कि जो इकोनॉमिक आर्किटेक्चर है ना भारत का, इकोनॉमिक आर्किटेक्चर को ही पूरा एक्सप्लेन कर दिया, और प्लस या तो फिर उन्होंने क्या किया, दुनिया भर की जो ग्लोबल अनसर्टेनिटी है उस ग्लोबल अनसर्टेनिटीज को जो है वो एक्सप्लेन कर दिया, या फिर मॉनेटरी पॉलिसी जो है उस मॉनेटरी पॉलिसी को पूरा एक्सप्लेन करके रख दिया। तो ये ये चीज़ तो अप्रोच गलत है। अब आपसे पूछा क्या है, ये लाइन लिखी हुई है, और देखो सिंपल सी बात है, जब दस नंबर का प्रश्न है, दस नंबर के प्रश्न में डायरेक्टली जो पूछा है ना उस पर आपको हिट करना है, इधर उधर की बातें नहीं करनी है। अब यहाँ पे जैसे आप स्टार्ट कर सकते हो कोई भी, जैसे मान लो रिसेंट ग्लोबल अनसर्टेनिटी से आप अपनी स्टार्टिंग कर सकते हो, अपने आंसर की जो है ग्लोबल किसी भी अनसर्टेनिटी से स्टार्ट करते हुए, और दो लाइन में ये कह सकते हो कि इससे जो हमारी मॉनेटरी पॉलिसी है that monetary policy will also be impacted, monetary policy अब, अ, जो है that will also be impacted, ये लाइन आप मेंशन कर सकते हो। अब उसके बाद क्या है कि तुरंत दो तीन लाइन जो आप ये लिखोगे इंट्रोडक्शन में, इसके तुरंत बाद आपका जो आंसर होना चाहिए उस आंसर के अंदर एक चीज़ जो आपको हाईलाइट कर देना, अगर आप सब हेडिंग यूज़ करो, दस नंबर में आप सब हेडिंग यूज़ करो ज़्यादा बेटर होता है। तो जैसे डायरेक्टली आपको क्या करना है, डायरेक्टली आपको क्या करना है, जैसे फॉर एग्जांपल, अ, यहाँ पे आपको, अ, मॉनेटरी पॉलिसी पे इम्पैक्ट बताना है, तो यहाँ पे आप, अ, लिख सकते हो, जैसे हेडिंग डाल सकते हो सब कैपिटल में, ग्लोबल अनसर्टेनिटीज़, ठीक है, अनसर्टेनिटीज़ टीज एंड मॉनेटरी पॉलिसी, ठीक है। अब बहुत बड़ी भी नहीं, एंड मॉनेटरी पॉलिसी, ऐसे करके आप, आपने हेडिंग डाल दी। अब इसमें क्या है, सपोज अगर आप लिखते भी हो कुछ, ठीक है, तो अब पहली चीज़ कई लोग क्या करेंगे, इधर एरो बना रहे हैं, गोला वोला बना रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें बना रहे हैं, तो वो नहीं, डायरेक्ट जो पेज आपका है वहीं पे आपने ऐसा लिखा। अब आपने कई सारी, जैसे मान लो आपने कोई भी अनसर्टेनिटी आपने जैसे मेंशन, आ, कर दी, जैसे फॉर एग्जांपल, आ, यूक्रेन वॉर की बात कर ली, ठीक है, यूक्रेन वॉर या वॉर की स्थिति है उस पर आपने चर्चा कर दी, है ना। तो ये कैसे, आ, ऑयल क्राइसिस या ऑयल क्राइसिस है, कैसे फूड सिक्योरिटी और इन सबको अफेक्ट करेगा, और फिर आप ये तो, ये तो लिख ही दोगे। अब इसमें यहीं तक लिख के अगर आप हो गए तो आपने आधा ही आंसर किया। अब इसमें आपको ये एक्सप्लेन कर देना है कि कैसे, जैसे मान लो फूड सिक्योरिटी है, अफेक्ट होगा, इन्फ्लेशन होगा, जब इन्फ्लेशन होगा तो यहाँ पे क्या है, अब मॉनेटरी पॉलिसी के अलग-अलग कंपोनेंट्स है, तो इन्फ्लेशन को रोकने के लिए रेपो रेट जो है वो बढ़ाया जाएगा और इससे जो ग्रोथ है, growth will also be affected. अच्छा, जब भी आप आंसर लिखो, ये तो मैंने एक्सप्लेन करने के लिए आपको इस तरह दिया है, लेकिन जब आप आंसर लिखो तो ये ध्यान में रखना है कि आप कोशिश करो कि जैसे, जैसे मान लो आप भले चार अनसर्टेनिटी बता रहे हो, तो जो भी अनसर्टेनिटी बताओगे ग्लोबल लेवल पे उसको बढ़िया से एक्सप्लेन करो, दो तीन लाइन में एक्सप्लेन करो और उस अनसर्टेनिटी को आपको मॉनेटरी पॉलिसी से लिंक कर देना है, ठीक है। तो ये स्थिति आपको ध्यान में रखना है। जैसे मान लो ग्लोबल अनसर्टेनिटी में क्लाइमेट वाला पार्ट भी आ सकता है, इसको आप है तो आप इसको भी आप फिर मॉनेटरी, ये जो मैंने हिंदू पढ़ाया तो the hindu सेशन में कई बार आप लोगों से चर्चा की है, तो ऐसे तीन चार ग्लोबल अनसर्टेनिटी के इवेंट्स आप हाईलाइट कर सकते हो और उसके बाद उसको मॉनेटरी पॉलिसी से लिंक कर देना। अब मान लो ये आपने चार पॉइंट्स लिख दिया, आपने चार अनसर्टेनिटीज लिख दी, ठीक है। अब इसमें क्या है कि अब देखो ये जो हिस्सा होगा ना, ये जो पार्ट है, ये आपके आंसर का सत्तर परसेंट के आसपास होना चाहिए। मतलब जो आपको पूछा है वो ज़्यादा लिखना है। आप वे फॉरवर्ड, चैलेंज और कंक्लूजन, इसी को अस्सी परसेंट आप वही लिख देते हो, तो वो हमें नहीं चाहिए। हमें क्या देखना है कि जो पूछा गया है उसको मैक्सिमम वेटेज देना है। दस नंबर में आपने क्या किया, दो तीन लाइन आपने इधर दी, फिर आपने उस जो पूछा है उसको एक्सप्लेन कर दिया, फिर आपने क्या किया कि जैसे फॉर एग्जांपल नीचे अगर आप जाओगे तो फिर आपने क्या कर दिया, you have like simply जो है, फिर आप uh, जैसे मान लो कुछ पॉइंट्स अगर आपने कुछ प्रॉब्लम्स हाईलाइट की है तो आप वे फॉरवर्ड भी मेंशन कर सकते हो वे फॉरवर्ड में। और वे फॉरवर्ड बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए। अगर वे फॉरवर्ड लिख रहे हो तो ये नहीं कि आप कंक्लूजन भी लिख रहे हो फिर वे फॉरवर्ड तक आप रुक जाओ, दो पॉइंट्स आप वे फॉरवर्ड में लिख के अपना आंसर खत्म कर दो। ये ये चीज़ आपको अप्रोच में अपने फॉलो करनी। वे फॉरवर्ड में जैसे आप हाईलाइट कर सकते हो इस बात को कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है तो वो उसका रोल प्रोमिनेंट हो जाता है, ठीक है। जैसे अब नॉन इकोनॉमिक फैक्टर्स बहुत देखने को मिल गए हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से, तो एग्जीक्यूटिव का रोल भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इंटरनेशनल लेवल पे कोलैबोरेशन इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस टाइप के कुछ एक दो पॉइंट्स आप मेंशन कर लो, दो पॉइंट्स ज़्यादा से ज़्यादा। ऐसा नहीं हो कि आपके आंसर में वे फॉरवर्ड बहुत ज़्यादा हो, चैलेंज बहुत ज़्यादा हो, लिमिटेशन बहुत ज़्यादा हो, और जो पूछा है वो आपने लिखा ही नहीं, दो तीन लाइन लिख दिया है। तो इस अप्रोच को आपको फॉलो करना है, ठीक है। जिन्होंने भी मान लो जिन्होंने इस अप्रोच को फॉलो किया है, भले आप अपने कंटेंट को कंपेयर करो, आप लोगों मैंने बहुत हज़ारों पॉइंट्स लिख दिए हैं, बट इधर उधर हफाजाडस वे में लिखा है तो नंबर नहीं मिलेंगे। और अगर जिसने भी प्रॉपर स्ट्रक्चर फॉलो किया है, है और कंटेंट ठीक ठाक रखा है तो उसको नंबर मिल गया है। तो स्ट्रक्चर पे आपको थोड़ा सा पहले समझना है कि मुझे मेरे शब्दों का इस्तेमाल कहाँ पे और कितने जो है करने हैं, कितने शब्द का करना है, ठीक है, ये ध्यान। अब जैसे इसी तरीके से लिखा, India can not opt for energy transition without balancing federalism. अब देखो ये भी टेक्निकल प्रश्न है। अब यहाँ पे जैसे सिंपल से ये पहली चीज़ तो आप देखो दस नंबर का है तो टेन मार्क्स का है, तो आप तुरंत स्टार्ट कर सकते हो किसी भी इसमें। जैसे मान लो आपने कार्बन जो कार्बन न्यूट्रलिटी है या पंचामृत गोल से स्टार्ट कर सकते हो। कार्बन न्यूट्रलिटी है हम अचीव करना चाहते हैं ट्वेंटी सेवनटीन में, और आप कह सकते हो कि हमारा फोकस भी है टूवर्ड्स रिन्यूएबल एनर्जी, और इसके लिए हमें स्टेट्स का पार्टिसिपेशन बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, स्टेट का पार्टिसिपेशन बन जाता है, है ना। और इसलिए क्या है कि जो इंडिया का कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है, जो इंडिया का कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है वो बहुत इंपॉर्टेंट जो है बन जाता है। बट इसमें आप हाईलाइट कर सकते हो कि कई सारे जो चैलेंजेस है वो होते हैं, एग्जिस्ट करते हैं। अब यहाँ पे आप कह सकते हो, फिर आप सब हेडिंग डालो जैसे need for, need for balancing बैलेंसिंग, बैलेंसिंग फेडरलिज्म, ठीक है, फेडरलिज्म के लिए कैसे नीड फॉर बैलेंसिंग फेडरलिज्म। अब इसमें आप इंडिया के फेडरल नेचर को दो पॉइंट लाइन लिख सकते हो, जैसे हम बेसिकली कोऑपरेटिव, कोऑपरेटिव और कॉम्पिटेटिव फेडरलिज्म शब्द का आप इस्तेमाल कर सकते हो। कोऑपरेटिव और कॉम्पिटेटिव फेडरलिज्म मैं आपके सामने डायरेक्ट ही लिख रहा हूँ, देखो कॉम्पिटेटिव फेडरलिज्म ऐसा दो, दो पॉइंट्स मेंशन कर सकते हो। अब उसके बाद फिर आपको क्या कर देना है, कोऑपरेटिव और कॉम्पिटेटिव फेडरलिज्म हो गया। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि आप क्या करो, फिर आप जो भी एग्जांपल्स हमने जैसे आर्टिकल में सब डिस्कस भी किया था कि बैलेंसिंग फेडरलिज्म, फेडरलिज्म स्टेट और सेंटर के रिश्ते बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो यहाँ पे आप ये हाईलाइट कर सकते हो कि क्यों इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। जैसे कई स्टेट है, झारखंड हो गए, आपका छत्तीसगढ़ का इलाका हो गया, ये बहुत सारे लेवल पे डिपेंडेंट आपके रहते हैं, है ना। जैसे आप कोल और इन सब पे डिपेंडेंट है, पूरा ट्रांजिशन होगा कैसे होगा, कई स्टेट्स की इकोनॉमिक ग्रोथ निर्भर करती है non renewable source of energy में, प्लस कई स्टेट्स में इवन अगर वो दूसरे फैक्टर्स पे भी डिपेंडेंट, मान लो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे डिपेंडेंट है, तो वहाँ पे भी आप कह सकते हैं कि वहाँ पे भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर एकदम से मान लो रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ गए तो वो आपका कॉस्ट बहुत इंक्रीज हो जाएगी। ये सब बातें आप हाईलाइट कर सकते हो। इवन बहुत सारे लेवल पे जैसे कुछ स्पेशल फेडरल स्ट्रक्चर भी आपके एग्जिस्ट करते हैं, यूनियन टेरिटरी के केस में नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में कुछ स्टेट्स हैं, आपके कुछ एरियाज हैं शेड्यूल्ड एरिया शेड्यूल 5 और 6 के अंदर हैं, तो ये सब क्या है, ये सब डिफरेंट ऑटोनॉमस लेवल पे है। जैसे मान लो कि कुछ एरिया में माइनिंग हो रही है नहीं हो रही, उसमें राइट डिसाइड करने का राइट आपकी हमारी जो वहाँ कम्युनिटी रहती है उसके पास है। तो ये सब अगर आप एनर्जी ट्रांजिशन करोगे ना, तो इन सब चीज़ों को जो हमारा फेडरल स्ट्रक्चर है, और हमारा फेडरल स्ट्रक्चर बेसिकली चैलेंजिंग क्या है, because it's a asymmetrical federal, asymmetrical federalism है, इस वजह से वो और चैलेंजिंग आपका बनता है। तो ये थोड़ा सा अगर आप इस चीज़ को लेकर चलो कि अच्छा एसिमेट्रिकल फेडरलिज्म है और इसको बैलेंस करना बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, तो ये एक चैलेंज है। बट इसके बाद ये आपने मैक्सिमम आपका 70% जो मैंने आपको बताया वो लिख देना है, क्योंकि आपके पास 10 नंबर, और कोशिश किया करो कि 10 नंबर में जितने पॉइंट्स जनरेट कर सको। बट पॉइंट का मतलब ये नहीं दो दो शब्द के पॉइंट्स क्रिएट करो। मान लो एक कोई पॉइंट लिखते हो, फिर उसको 2-3 लाइन एक्सप्लेन करो, फिर पॉइंट लिखा, मान लो ये पॉइंट लिखा, फिर उसको ऐसे ऐसे एक्सप्लेन किया, फिर एक पॉइंट लिखा, फिर 2 लाइन में उसको एक्सप्लेन किया। तो ये ऐसे आपको अप्रोच करना है। फिर आप कह सकते हो कि आ, है ना, मान लो फिर आप चैलेंजेस भी मेंशन कर सकते हो, कुछ चैलेंजेस हाईलाइट कर सकते हो। अब चैलेंजेस में नहीं 15 पॉइंट लिख दो, 2 पॉइंट चैलेंजेस लिख दो, फिर इसके बाद 2 पॉइंट्स आपके वे फॉरवर्ड, जो भी चैलेंज लिखे हो उसी में 2 पॉइंट्स आपके वे फॉरवर्ड हो गया, 2 पॉइंट आपके वे फॉरवर्ड हो गया। तो इस तरीके से आपका पूरा आंसर कंप्लीट होगा। लेकिन आप ये मत समझना कि आप लोग चैलेंज को, मतलब चैलेंज में आप जैसे देखो, अगर आप 10 नंबर का लिखते हो तो आपके पास 140 से 150 शब्द से ज़्यादा नहीं लिख पाओगे।
अब इसमें 140 में से अगर आप 70 शब्द यहाँ ले लिए, 30 शब्द यहाँ ले लिए, तो 100 शब्द तो यही होगा। तो क्या यहाँ 40 शब्द लिखोगे? इंट्रो में आपने 20 शब्द ले लिए, अब इस पार्ट में मात्र आप 20-30 शब्द में ही लिख रहे हो और आप सोच रहे हो मेरा आंसर अच्छा होगा, तो कैसे होगा? आपको समझना आपका 70 से 75% पार्ट इसी में होना चाहिए। चैलेंज आपने 2-3 पॉइंट्स मेंशन कर दिया, वे फॉरवर्ड 2-3 पॉइंट मेंशन कर दिया, that is more than sufficient. ठीक है, ये अगर आप इस माइंडसेट के साथ अपने आंसर को लिखोगे, कई लोग का आंसर अच्छा है, कंटेंट अच्छा है, लेकिन फिर भी ये कमियां आ रही हैं, तो इसलिए मैंने ये सोचा मैं आपके लिए ऐसे वीडियो जो है बना दूंगा। अब जैसे एक ये क्वेश्चन है, आज डे थ्री का रिजल्ट मैंने डाल दिया ना, AAKLAN series का जो डे थ्री का रिजल्ट है वो मैंने डाल दिया है, प्लस आपका लगभग काफ़ी सारी कॉपीज़ रहती हैं तो मुझे दो ढाई घंटे लग जाते हैं और भी ज़्यादा समय लगता है चेक करने में, because वो मेरे द्वारा ही चेक किए जा रहे हैं। तो जो अपने आंसर को चेक कराना चाहते हैं तो AAKLAN series से आप लोग जुड़ सकते हो। Saurabh Pandey CSE आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे उसको क्लिक करना और आपके पास ऑप्शन होगा ज्वाइन करने का, तो आप ज्वाइन कर लेना। अब इसमें देखो, health of Himalaya depends on healthy ecology and healthy ecology depends on non human centric development. अब इसमें आप ये देखो, कईयों ने क्या लिख डाला सारा, मतलब देखो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आपको ये समझना है, इस क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको जो दिखना चाहिए वो है non human centric development, non human centric development. तो यहाँ पे आप कई कंसेप्ट पे चर्चा कर सकते हो, जैसे डीप इकोलॉजी के कंसेप्ट पे चर्चा कर सकते हो, ठीक है। बट देखो सबके आंसर में कंटेंट तो है, बट उस कंटेंट को स्ट्रक्चर कैसे करना वो देखना है। तो नॉन ह्यूमन सेंट्रिक डेवलपमेंट की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे आप क्या फोकस कर रहे हो, इकोसिस्टम। उस इकोसिस्टम में भी आप कुछ एग्जाम्पल कोट कर सकते हो, जैसे मान लो लेक्स हैं, ठीक है, आपके जैसे जो जो भी डेवलपमेंट्स है, लेक है, माउंटेन के केस में अगर आप देखो तो माउंटेन के स्लोप्स हैं, ये है। उसके बाद माउंटेन माउंटेन में जो फ्लोरा फौना है ये आपका है। फिर ऐसी चीज़ें मतलब जिससे पॉल्यूशन जनरेट हो रहा है उनको आपको नहीं करना है, भले आपको, क्योंकि पॉल्यूशन जिससे जनरेट होगा अगर वो एक्टिविटी आप करोगे तो उससे हिमालयन इकोसिस्टम अफेक्ट होगा। तो ऐसी चीज़ें आप ये बात बोलो कि देखो जो ह्यूमन सेंट्रिक है ना, मतलब जो भी डिसीजन मेकिंग आपकी होगी वो नॉन ह्यूमन सेंट्रिक होगी। नॉन ह्यूमन का मतलब दूसरे लिविंग सिस्टम जो फ्लोरा ऑफ होना है उनको ध्यान में रखते हुए ही आपको जो है अपना डेवलपमेंट मॉडल डेवलप करना है, जिससे कि वहाँ की हेल्दी इकोलॉजी होगी, और हेल्दी इकोलॉजी होगी तो आपके पास हेल्दी हेल्दी हिमालय होगा। हेल्थ ऑफ हिमालय बेसिकली कई चीज़ों पे डिपेंड करेगा, वहाँ के क्लाइमेट पे, वहाँ पे टोपोग्राफी पे, ज्योग्राफी पे, बायोडाइवर्सिटी पे, इन सब चीज़ों पे डिपेंडेंट रहेगा, ठीक है। कई कई लोगों ने इस बात पे लिखा भी है। अब मेन आपका फोकस इस ये कंटेंट पे सत्तर परसेंट कंटेंट ही है, प्लस आपको इसमें मैप बना देना चाहिए, साइड में आप हिमालयन रीजन जो है मैप बना के दिखा दो। अब क्या है, इसके बाद आप नेक्स्ट पार्ट में दो पॉइंट्स में ये लिख आपको मेंशन करना है कि यहाँ पे अगर हम सिर्फ नॉन ह्यूमन डेवलपमेंट करेंगे तो आप ये कह सकते हो कि कई सारे जो हिमालयन स्टेट्स हैं, जो हिमालयन स्टेट्स हैं वहाँ पे भी कई प्रकार की सामाजिक और आर्थिक प्रॉब्लम्स अराइज होंगी। जो स्टेट की जीडीपी है, स्टेट की जो जीडीपी है that will be reduced, employment opportunities जो है वो ख़त्म हो जाएंगी। तो इससे क्या है कि माइग्रेशन इंक्रीज हो सकता है और माइग्रेशन इंक्रीज के बाद इस, इसमें भी कई प्रकार का टेंशन अराइज हो सकता है। तो ये इसके लिए दो पॉइंट्स आप ये लिख दिए, इसमें फिर आपने वे फॉरवर्ड लिख दिया कि हम क्या क्या कर सकते हैं, एक दो गवर्नमेंट की स्कीम हाईलाइट कर दिए, ठीक है, और आंसर आपका हो गया। तो ये अप्रोच आपको फॉलो करना है, लेकिन आपको अपने शब्दों का बहुत अच्छा चयन करना है, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। तो आप लोग लिखते रहो AAKLAN series पर, अपने आंसर पोस्ट करते रहो, मुझे भी पढ़ने में बहुत मज़ा आ रहा है। आप लोग लिखते हो बढ़िया तरीके से, क्वेश्चंस भी मेरे द्वारा फ्रेम किए जाते हैं और आंसर भी मैं आप लोग को दे ही रहा हूँ, लिखते रहो, ठीक है। अभी अपने पास दो तीन महीने हैं, आप रेगुलर लिखोगे, एक ट्रेंड आपके मन में आ जाएगा और उसके बाद आपके लिए काफ़ी जो है वो बेनिफिशियल होगा, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही, thank you everyone, thank you. आप Saurabh Pandey UPSC चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, यूट्यूब चैनल को, Saurabh Pandey CSE app को डाउनलोड करें, उसमें AAKLAN series का जो कोर्स है उसको ज्वाइन करें और at the same point of time आप जो है कोशिश करें कि अपने रेगुलर आंसर जो है वो भेजते रहें। अगर आपको लगता है कि मैं आंसर परफेक्ट लिख रहा हूँ, मुझे सिर्फ अपने आंसर पोस्ट करना है, तो Saurabh Pandey UPSC Telegram channel पे आप अपने आंसर को पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है। वो भी मैं रीड करता हूँ, गो थ्रू होता हूँ। तो अगर आपको लगता है कि चलो इवेलुएट नहीं करवाना है तो वो आपकी, आपकी डिसीजन मेकिंग है, बट कईयों का आपका कंसर्न था कि सर इवेलुएट कराना है, तो वो चीज़ के लिए मैंने आपके लिए लॉन्च कर दिया है। उसके बाद संडे को हमारा प्रीलिम्स एडवांस करंट अफेयर्स के प्रीलिम्स का टेस्ट भी है, तो वो फिर उसके लिए तैयार रहना, रात को नौ बजे टेस्ट होगा, ठीक है। So thank you everyone, thank you.